आइए समझते हैं कि हमारे शरीर में पोषक तत्वों की कमी से होने वाले रोग के बारे में। आइए समझेंगे कि हमारे शरीर में अगर सही मात्रा भोजन का ना हम लेंगे, यानी संतुलित आहार, एक बार कोई व्यक्ति, स्वस्थ व्यक्ति अगर संतुलित आहार लेता है, यानी उसमें कार्बोहाइड्रेट, वसा, प्रोटीन, विटामिन, खनिज लवण, रेशेदार पदार्थ, ये सब का उसमें मात्रा अच्छी तरह से होना चाहिए, परिपूर्ण मात्रा होनी चाहिए। अगर कोई भी व्यक्ति एक बार संतुलित आहार अगर लेता है तो वह उसको जो ऊर्जा जो बनाएगा, ऊर्जा जो जो कैलोरी में मापा जाता है, तो वह अड़तीस एटीपी बनाता है ऊर्जा, यानी कैलोरी हमें देगा। कार्य करने की क्षमता को ऊर्जा कहते हैं। तो एटीपी का मतलब हुआ एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट। तो आइए हम समझ लेते हैं कि पोषक तत्वों की कमी से होने वाले कौन-कौन से रोग हैं और उनके क्या रीज़न है, यानी क्या कारण है। तो पहला जो रोग है वह है घेघा। घेघा यानी जिसको गोइटर भी बोलते हैं, ये जो होता है वह आयोडीन की कमी से होता है। गोइटर रोग, घेघा यानी ग्रंथि, गले का जो ग्रंथि होता है वह फूल जाता है और एक काफ़ी बहुत ही बड़ा भयानक रूप यह धारण कर लेता है, बहुत बड़ा बीमारी गले में हो जाता है और इससे बच्चे मानसिक विकलांग भी हो जाते हैं, यानी बच्चों का जो संतुलन दिमाग जो रहेगा वह विकसित नहीं होगा, बोदा दिमाग के निकल जाएंगे। तो समझते हैं घेघा जो होता है वह आयोडीन की कमी से होता है। जो आयोडीन आयोडीन की जो सही मात्रा रहेगी वह हमारे नमक में हमें प्रचुर मात्रा में लेनी चाहिए। दूसरा है सूखा रोग। तो सूखा रोग जो है वह कम भोजन मिलने पर होता है, कम भोजन लेने पर, भोजन की अच्छी मात्रा इसमें नहीं रहेगी। जैसे हम समझ लेते हैं कि कम भोजन मिलने पर हमारे शरीर में प्रोटीन की और कार्बोहाइड्रेट की कमी हो जाती है, तो हमारा शरीर क्या हो जाता है, दुबला और पतला हो जाता है। तो हम और तब हम या हमारे शरीर में पसली की हड्डियाँ दिखने दिखाई देने लगती है। जैसे हम समझ लेते हैं पसली की हड्डियों की संख्या कितनी होती है, चौबीस, बारह इधर थे और बारह इधर थे, पंजेट जिसको हम देहाती भाषा में बोलते हैं। एनीमिया रोग के बारे में ये समझते हैं कि एनीमिया होता कैसे है। तो हमारे शरीर में लौह अयस्क की मात्रा अगर कम हो जाए, लौह तत्व की मात्रा यानी लोहे की कमी से जो रोग होता है वह होता है एनीमिया, लोहे की कमी से, लोहे की कमी से यानी लौह तत्व की कमी से। तो आइए इसे हम समझ लेते हैं। पहला तो लोहे की कमी से जो रोग होता है वह होता है एनीमिया, और इसका कारण क्या है कि शरीर कमज़ोर हो जाता है, अच्छी तरह से हमें लौह तत्व की मात्रा नहीं रहेगी और कमज़ोर शरीर में में तरह तरह के और बीमारियां होने लगेगी। जब हमारा शरीर ऑटोमेटिक कमज़ोर हो जाएगा तो और रोग इसमें उत्पन्न होने लगते हैं। चौथा है मोटापा यानी ओबेसिटी यानी फैट। जो फैट जो होता है, कोई भी व्यक्ति में अगर फैट होता है मोटापा, तो उसको होता है कि ज़्यादातर वह अधिकतर अधिक मात्रा में तेलीय भोजन करता है। यानी तो मोटापा जो बीमारी है वह पोषक तत्वों की अधिकतर मात्रा हम अपने शरीर में ले लेते हैं, यानी वसीय पदार्थ को या तेलीय पदार्थ को अधिक मात्रा हम सेवन करते हैं यानी खाते हैं, जिससे हमारा शरीर क्या हो जाता है, चर्बी बढ़ जाती है, यानी जिसे हम फैट बोलते हैं, ओबेसिटी। आगे समझते हैं हड्डियों एवं दांत कमजोर, यानी अस्थि एवं क्षय इसी को बोलते हैं। तो हड्डियां और शरीर हमारा जो कमज़ोर होता है वह या दांत किस कारण होता है, तो समझते हैं कैल्शियम के कारण होता है। कैल्शियम विटामिन की कमी से, कैल्शियम विटामिन के कमी से हमारा शरीर जो है में हड्डी और दांत कमज़ोर हो जाते हैं। तो <clears throat> क्वासिक्योर, अगला जो बीमारी है वह है क्वासिक्योर। यह किस कारण होता है, तो यह बच्चों में होता है। भोजन में, भोजन की प्रोटीन की मात्रा इसमें कमी हो जाती है, तो बच्चों में यह बीमारी अक्सर देखा जाता है। बच्चों में होता है कि बच्चों की वृद्धि रुक जाती है, वृद्धि यानी वो बढ़ते नहीं हैं जिस प्रकार से उन्हें तेज़ी से बढ़ना चाहिए, बच्चों की वृद्धि रुक जाती है, मानसिक संतुलन का भी उसमें असर पड़ जाएगा और बच्चों का पेट भी फूल जाता है। तो आज हमने समझा पोषक तत्व की कमी से होने वाले विशेष रोग के बारे में। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।